दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत अपने Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों को लेके कई तरीके के इश्यूज से गुजर रहा है। बेसिकली अमेरिका से इंजनों के सप्लाई में डिले होने के वजह से ऑलरेडी एयरक्राफ्टों के डिलीवरी में भी डिले हो चुका है। तो वहीं पे दूसरी तरफ लगातार भारत की तरफ से ये प्रयास किया जा रहा है कि कैसे करके इंजनों के डिलीवरी के डिले से रिकवर किया जा सके। पर क्या आप लोगों को पता है कि Tejas एयरक्राफ्टों में F404 जैसे अमेरिकी इंजनों को इस्तेमाल करने से पहले कुछ रशियन इंजनों को भी इस्तेमाल करने का इरादा बनाया गया था, पर कई सारे कारणों के वजह से जहां पे रशियन इंजनों का उपयोग नहीं किया गया, तो वहीं पे एक सवाल ये भी बना हुआ है कि अगर चाइना पाकिस्तान के जेएफ सेवनटीन जैसे जंग फाइटरों के लिए रशिया से RD-93 इंजनों को हासिल कर सकता था, तो क्या भारत के Tejas एयरक्राफ्टों में रशियन RD-93 इंजनों का उपयोग नहीं हो सकता था। अब दोस्तों, साल 2020 में रशिया के एजेंसी यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के तरफ से एक बहुत बड़ा घोषणा करते हुए ये दावा किया गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स के जंग फाइटर मतलब जेएफ सेवनटीन में इस्तेमाल होने वाले RD-93 इंजनों के एक अपग्रेडेड वर्जन मतलब RD-93 MA का डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के तरफ से किया जा रहा है। और रशिया की तरफ से ये भी क्लेम किया गया कि पुराने वर्जनों के मुकाबले में ये RD-93 MA engine कई तरीके से आधुनिक होगा और इसमें एडवांस कैपेबिलिटी के साथ साथ थर्मोडायनेमिक्स पैरामीटर भी बेहतर होगा। इवन इसके डिजाइन को भी इंप्रूव किया जा रहा है ताकि advance autonomic power control systems को भी इसमें ऐड किया जा सके। एडिशनली यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के तरफ से ये भी दावा किया गया कि इन इंजन के सेफ्टी फीचर्स को भी एनहांस किया जाएगा ताकि इन इंजनों को और बेहतरीन ढंग से सिंगल इंजन के एयरक्राफ्टों में उपयोग किया जा सके। हालांकि दोस्तों, जो RD-93 engine है ये असल में रशिया के एक एक्सपेरिमेंटल इंजन है जिसे कि RD-33 इंजनों के बेस पे मतलब मिग 29 एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के बेस पे बनाया गया था। और कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक 90 के दशक में जब भारत के द्वारा अमेरिकी F404 इंजनों का चयन किया जा रहा था, तब भी रशिया के तरफ से भारत के सामने RD-33 इंजनों का प्रस्ताव रखा गया था, लेकिन इंजनों के रिलायबिलिटी इशू होने के वजह से भारत के द्वारा RD-33 इंजनों को भी Tejas एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल करने से मना किया गया, क्योंकि ये सिंगल इंजन कॉन्फ़िगरेशन में एयरक्राफ्टों के सेफ्टी को काफी अधिक प्रभावित कर सकता था। हालांकि RD-33 इंजनों के मुकाबले में RD-93 engine और भी अधिक अनरिलायबल है, जिस वजह से RD-93 का उपयोग करना तो सोचा भी नहीं जा सकता। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि RD-93 इंजनों का थ्रस्ट कैपेबिलिटी करीब करीब 84 किलोन्यूटन है, मतलब इसका थ्रस्ट भी F404 इंजनों के ही जितना है। पर RD-93 इंजनों को अधिक थ्रस्ट के लिए यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के तरफ से डेवलप किया जा रहा था ताकि ये करीब करीब 91 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सके, जो कि currently Tejas mark one A एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले F404 इंजनों के थ्रस्ट के मुकाबले में तो अधिक है, लेकिन Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के थ्रस्ट के मुकाबले में काफी कम है। पर दोस्तों इसके बावजूद RD-93 MA A इंजनों के द्वारा जे एफ सेवनटीन ब्लॉक थ्री मतलब ब्लॉक थ्री के जंग फाइटरों के डील को सिक्योर नहीं किया जा सका और चाइना आखिरकार जे एफ सेवनटीन ब्लॉक थ्री में और भी घटिया इंजन मतलब डब्ल्यू एस थर्टीन इंजनों का इस्तेमाल करने जा रहा है। अब दोस्तों F404 इंजनों के डिले के वजह से कई जगहों में यह भी सवाल बन रहा है कि अगर भारत के द्वारा RD-93 MA जैसे इंजनों का चयन किया जाता है तो नो डाउट थ्रस्ट कैपेबिलिटी में F404 इंजनों से थोड़ा अधिक थ्रस्ट होने के वजह से आसानी से इन इंजनों का उपयोग Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में हो सकता है। और दूसरी तरफ इन इंजनों के बेस वेरिएंट मतलब R D thirty three engine already Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा भारत में निर्माण किया जा रहा है, जिस वजह से अगर Bharat R D ninety three M A इंजनों का भी चयन करता है तब भी इन इंजनों को भारत में बनाया जा सकता है। हालांकि RD-93 और RD-33 इंजनों को देखा जाए तो रशिया के दावे के मुताबिक RD-33 इंजनों को जहां पे ट्विन इंजन कॉन्फ़िगरेशन के लिए डेवलप किया गया था तो वहीं पे RD-93 को इस तरीके से बनाया गया है कि ये सिंगल इंजन कॉन्फ़िगरेशन में भी इस्तेमाल हो सके। और रशिया ये भी दावा कर रहा है कि RD-33 इंजनों के मुकाबले में RD-93 MA engine अधिक रिलायबल है, मतलब सिंगल इंजन एयरक्राफ्टों में अगर इसका उपयोग किया जाता है तो नो डाउट ये RD-33 इंजनों के मुकाबले में अधिक सेफ्टी इंश्योर करेगा। अब दोस्तों इनडायरेक्टली रशिया के कई सारे अलग अलग मीडिया आउटलेट्स की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि अगर F404 इंजनों के जगह में RD-93 MA इंजनों का उपयोग भारत Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के लिए करता है तो ये रिलायबिलिटी के साथ साथ टाइमली इंजनों के डिलीवरी को भी इंश्योर करेगा। पर आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि Tejas mark one A aircraft अपने डेवलपमेंट स्टेज में नहीं है बल्कि प्रोडक्शन स्टेज में है और ऐसे में अगर एयरक्राफ्टों से इंजनों को बदला जाता है तो एयरक्राफ्टों के डिजाइन को भी काफी हद तक ऑल्टर करना पड़ सकता है और कई तरीके के कंपोनेंटों को भी बदलना पड़ सकता है और ऐसे में इंजनों को बदलना कोई आसान काम नहीं होगा बल्कि काफी टाइम टेकन काम होगा। और इसी वजह से भारत के लिए RD-93 engine हो या फिर किसी अन्य इंजन का उपयोग करना फिलहाल तेजस एयरक्राफ्टों में संभव नहीं है। और अगर किसी अन्य इंजन का उपयोग इसमें किया भी जाता है तो इसके लिए कम से कम चार से पांच साल का समय लगेगा, जिसके अंतर्गत इंजनों को एयरक्राफ्टों में फिट करके फिर टेस्ट किया जाएगा, फिर सर्टिफिकेशन के बाद ही एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर अनुमति मिलेगा। हालांकि RD-93 के जगह में अगर भारत अपने खुद के किसी इंजन को डेवलप कर लिया होता, मतलब अगर कावेरी 2.0 इंजन तैयार हो गया होता तो इतना समय का इंतजार नो डाउट भारत के लिए कुछ ना कुछ अच्छा फल लाता। लेकिन विदेशी इंजनों का उपयोग अगर करना ही है तो इतने समय के इंतजार के अंदर तो तेजस के लिए F404 engine भी अवेलेबल हो जाएगा। और इसी वजह से मेरा मानना यह है कि फिलहाल तेजस एयरक्राफ्टों में अगर किसी अन्य इंजन का उपयोग करने का संभावनाएं है तो केवल मात्र स्वदेशी इंजनों को लेके ही है और किसी अन्य विदेशी इंजन को शायद भारत के द्वारा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में F404 इंजनों के ऑल्टरनेटिव के रूप में इस्तेमाल ना किया जाए। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत तेजस एयरक्राफ्टों के F404 इंजनों के इशू को दूर करने के लिए हर तरीके के प्लान को टटोल रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ दुश्मन के अनमैन एरियल व्हीकलों से बॉर्डर को सुरक्षित रखने के लिए इंडियन आर्मी के द्वारा एक नया रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है, जो बेसिकली एक anti unmanned aerial system high power microwave को लेके है। मतलब एक ऐसा सिस्टम जो केवल मात्र दुश्मन के अनमैन एरियल व्हीकलों को काउंटर ही नहीं करेगा, बल्कि स्वाम ड्रोनों के खतरे से भी बॉर्डर को सुरक्षित रख सकेगा। अब दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से दिन ब दिन ड्रोन भारत के लिए खतरा बनते जा रहा है। एक तरफ जहां पे पाकिस्तान जैसे देश चाइनीज एग्रीकल्चरल ड्रोनों का उपयोग करके भारत के अंदर नारकोटिक्स और हथियारों का सप्लाई बढ़ाने का प्रयास कर रहा है ताकि भारत के अंदर आतंकी गतिविधियों को अंजाम दिया जा सके, तो वहीं पे दूसरी तरफ रशिया यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान भी ये साफ हो चुका है कि ड्रोन किस तरीके से आर्मी के हथियारों के लिए एक बड़ा खतरा बन सकता है और इसी वजह से ड्रोनों को काउंटर करना फिलहाल अति आवश्यक बन गया है। और संभावित इसी कारण के वजह से इंडियन आर्मी के द्वारा ये बड़ा रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है ताकि ड्रोनों को काउंटर करने के लिए एक पक्का बंदोबस्त किया जा सके। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक हाल ही में ही मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से इंडियन आर्मी के लिए एक नया रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है और ये request for information anti unmanned aerial system high power microwave mark two system या फिर कह तो A U H P A mark two के लिए है और बेसिकली ये इंडियन आर्मी के अनमैन एरियल सिस्टमों के थ्रेट को न्यूट्रलाइज करने के लिए होगा। दोस्तों, इस रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में जो महत्वपूर्ण बातों को रखा गया है उनमें सबसे पहला है इन सिस्टमों में इस्तेमाल होने वाला रडार। रिपोर्ट के मुताबिक इसके रडार इतने कैपेबल होना चाहिए कि ये छोटे से छोटे रडार क्रॉस सेक्शन वाले टारगेटों को भी डिटेक्ट कर सके और ट्रैक कर सके, ताकि स्टेल्थ से स्टेल्थियर ड्रोनों को भी इन सिस्टमों के द्वारा न्यूट्रलाइज किया जा सके। जबकि इसके अलावा इसमें passive radio frequency detection system भी होना चाहिए ताकि ये इंडिविजुअल ड्रोनों से शुरू करके स्वाम ड्रोनों तक को डिटेक्ट कर सके और रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को भी कैप्चर करके ये ड्रोनों को न्यूट्रलाइज कर सके। जबकि इसके अलावा इलेक्ट्रो ऑप्टिकल ट्रैकिंग सिस्टम भी इसमें होना चाहिए ताकि नाइट कैपेबल ड्रोनों को भी, मतलब रात में उड़ान भरने वाले ड्रोनों को भी ये न्यूट्रलाइज कर सके और इसके लिए हाई पावर माइक्रोवेव वेपन को जैमिंग और इंडिपेंडेंटली काम करने का क्षमता भी रखना चाहिए। High power microwave weapon system में ड्रोन के थ्रेट को एक साथ या इंडिविजुअली न्यूट्रलाइज करने का क्षमता होना चाहिए और इसमें जैमिंग और माइक्रो प्रोसेसर दोनों ही इक्विपमेंटों को इस्तेमाल किया जाना चाहिए। मतलब दुश्मन के ड्रोनों को ये जैम करके हवा में कम्युनिकेशन को रोक के या फिर ड्रोनों के संचार को रोक के ड्रोनों को न्यूट्रलाइज करने का क्षमता से शुरू करके माइक्रोवेव सिग्नल्स का इस्तेमाल करके ड्रोनों को अंदर से नष्ट करने का क्षमता भी इन सिस्टमों में होना चाहिए। कुल मिला के दोस्तों अगर देखा जाए तो इस तरीके के जो सिस्टम है, मतलब ये जो एंटी ड्रोन सिस्टम है, ये आने वाले समय में लड़ाई में भारत को काफी अधिक मदद करेगा और खाली लड़ाई नहीं बल्कि पीस टाइम में भी बॉर्डर प्रोटेक्शन में या फिर कहे तो दुश्मन के द्वारा जो घुसपैठ करने का प्रयास किया जाता है उन घुसपैठों को भी रोकने में मदद करेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि जो एंटी ड्रोन सिस्टम है ये किस तरीके से इंडियन आर्मी की क्षमता को और बढ़ाएगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।